अक्सर बच्चे आके पूछते हैं कि मैं क्लैट का प्रिपरेशन कर रहा हूँ, कैट का प्रिपरेशन कर रहा हूँ या बैंकिंग का प्रिपरेशन कर रहा हूँ, comprehension kaise thik kre. आज मैं आपको बताऊंगा कि comprehension आप कैसे ठीक कर सकते हैं, क्योंकि सारे एग्जाम, जितने भी एग्जाम्स होते हैं अब comprehension बेस्ड होते हैं। और हिंदी भाषी बच्चों को, जो बच्चे मेहनत करते हैं, जी जान से मेहनत करते हैं, उन्हें comprehension बनाने में दिक्कत होती है। इसका कारण है कि उन्हें समझ में नहीं आता। तो देखिए, सबसे पहले अगर आपको comprehension ठीक करना हो तो सबसे इंपॉर्टेंट है आपको रीडिंग हैबिट डालनी होगी। रीडिंग हैबिट, लेकिन रीडिंग हैबिट का मतलब द हिंदू नहीं है, रीडिंग हैबिट का मतलब टाइम्स ऑफ इंडिया नहीं है। रीडिंग हैबिट का मतलब है कि आपको वह चीज़ पढ़ना होगा जो आपको समझ में आता है। मैं comprehension की बात कर रहा हूं कि comprehension kaise thik करेंगे। सबसे पहले आप रीडिंग हैबिट्स डालिए। वैसे रीडिंग हैबिट्स डालिए जो आपको समझ में आता है। वो कोई चंपक हो सकता है या कोई बेसिक English, कोई प्ले का बुक हो सकता है, आपका कोर्स बुक हो सकता है, हिस्ट्री का बुक हो सकता है, कोई मूवीज की कहानियां हो सकती है English में। उसको आप रीडिंग करने की आदत डालें। दूसरा पार्ट है जो अक्सर हम इग्नोर करते हैं। मुझे लगता है कि comprehension और इसमें कोई सिमिलैरिटीज नहीं है, लेकिन गलत है आप। आपको दूसरा पार्ट लिसनिंग। देखिए, हो सकता है बहुत लोग इससे डिसएग्री करें, लेकिन 100% सही है, आप करके देखिए। दूसरा पार्ट आपको लिसनिंग, आपको सुनना पड़ेगा। सुनने से आपके जो कुछ डेड सेल होते हैं, dead cell in the sense जिसको आप जो काम आप नहीं करते हैं तो वो सेल डेड हो जाते हैं। लिसनिंग जैसे आप स्टार्ट करेंगे तो वो जगना स्टार्ट होगा। तो रीडिंग हैबिट्स आपने डाला, लिसनिंग, और थर्ड वन इज जहां सबसे इंपॉर्टेंट, अगर आप हिंदी बोलते हैं वो हेल्प करेगा स्ट्रक्चर्स, वो हेल्प करेगा स्ट्रक्चर्स। स्ट्रक्चर्स स्पीकिंग में बहुत इंपॉर्टेंट होता है, और अगर आपको स्ट्रक्चर्स की जानकारी है तो आप सेंटेंसेस को समझ पाएंगे। क्योंकि अगर कोई भी सेंटेंस, कोई कहानी, कोई comprehension, कोई न्यूज, कोई एडिटोरियल लिखा हुआ है तो वो किसी न किसी English सेंटेंस फॉर्मेशन के हेल्प से ही लिखा गया है। जैसे इसका मैं एग्जाम्पल देता हूं कि अगर एक सेंटेंस हम लिख रहे हैं और वह सेंटेंस है he did not have to be taught. यहां मैंने लिखा he did not have to be taught. अब ये स्ट्रक्चर्स did not have लगाया मैंने, टू के साथ बी लगाया, इसके साथ we three है। सेंटेंस को आप ध्यान से देखिए, he did not have to be taught. जिनको comprehension समझ में नहीं आ रहा होगा, इस वीडियो के मार्फत मैं बताना चाहूंगा, उनको ये सेंटेंस भी नहीं समझ में आ रहा होगा, उन्हें ये समझ में नहीं आ रहा कि आखिर बी क्यों लगा या we three क्यों लगा। इसका अर्थ है उसे नहीं पढ़ाया जाना था, मतलब वो पढ़ाया जाना नहीं, उसे पढ़ाया जाना नहीं था। तो अगर आप स्ट्रक्चर्स ठीक करते हैं तो आपकी सेंटेंस फॉर्मेशन अच्छी होती है, और अगर सेंटेंस फॉर्मेशन अच्छी हो गई तो आपको पढ़ना आसान हो जाएगा, समझना आसान हो जाएगा। और लास्ट, स्पीकिंग।
कोशिश कीजिए कोई भी टॉपिक, जो टॉपिक करंट अफेयर्स है, इस पर प्रेजेंटेशन देने का। जैसे ही आप इसको प्रेजेंटेशन देंगे, comprehension की समझने की क्षमता बढ़ जाएगी। लेकिन अनफॉर्चुनेटली इसमें आपको टाइम देना होगा, इसमें छः महीने लगेंगे, इसमें आठ महीने लगेंगे, पाँच महीने लगेंगे। लेकिन चूंकि आप लोग इस पर ध्यान नहीं देते तो शॉर्टकट जाने के चक्कर में आप इन सारी चीज़ों से दूर हो जाते हैं और अक्सर फ़ोन करते हैं कि हम comprehension kaise thik kre. Comprehension भी इसी तरीके से आप ठीक कर सकते हैं। अगर आप comprehension इस तरीके से नहीं ठीक कर पाएंगे तो भगवान भरोसे हैं, दुनिया का कोई ग्रामर चैप्टर नहीं बना जहां से आप comprehension ठीक कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि आपको ये समझ में ही नहीं आ रहा है कि क्या लिखा हुआ है। कई बार सिंपल सा सेंटेंस है, डज एनीबडी हैव, इस सेंटेंस पर आप ध्यान दीजिए। कई लोग यही कंफ्यूज हो जाते हैं, एनीबडी के साथ डज लगाएं और हैव लगाएं। यह सेंटेंस सही है, डज एनीबडी हैव, लेकिन आप में कंफ्यूजन हो जाता है। comprehension तो दूर की बात। तो अगर comprehension ठीक करना है, शॉर्टकट नहीं जाइए, जिस दिन से तैयारी करें और अगर लगता है कि comprehension एक इंपॉर्टेंट पार्ट है, तैयारी शुरू करें, पढ़ना स्टार्ट करें, सुनना स्टार्ट करें, स्ट्रक्चर्स प्रैक्टिस करें, हेल्प लें, कैसे आप सेंटेंस फॉर्मेशन करेंगे, और स्पीकिंग सबसे इंपॉर्टेंट, जिससे आप सब भागते हैं, हिंदी भाषी बच्चे, प्रेजेंटेशन दें, आप comprehension अच्छे से समझ पाएंगे और comprehension को अच्छे से सॉल्व कर पाएंगे। Thank you.